आए तो गुजरात से तो गुजरात से भी पूरा बिजनेस सीख के आए हैं।
हम्म हम्म।
क्वालिटी मेंटेन रखिएगा तो आपका जो है बिजनेस ग्रो करने से कोई नहीं रोक सकता।
पटना जिला के पंडरक में एक ऐसे मॉडल पे लोग काम कर रहे हैं जो हरा चारा का एक सॉल्यूशन है। किसानों के लिए जो शहरी क्षेत्र में पशुपालन कर रहे हैं उन्हें हरा चारा का बहुत समस्या होती है। जहां तक बिहार में काम हो रहा है, साइलेज की उपलब्धता है, अच्छे फीड की उपलब्धता है, लेकिन हरे चारा का उपलब्धता नहीं है। हरा चारा का बहुत बड़ा सॉल्यूशन मिलने जा रहा है जो मोकामा और आसपास के डिस्ट्रिक्ट को कवर कर रहे हैं। ये खेत से चारा को काटते हैं नेपियर। इनके पास नेपियर का कौन सा वेराइटी है और आसान तरीके से प्रत्येक दिन सुबह और शाम फार्म पे डिलीवर करते हैं। तो हम पूरी जानकारी देंगे, इस वीडियो पे बने रहें, उनसे मिलवाते हैं। अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।
हमारा नाम बबन सिंह है, पटना जिला, थाना पंडरक, ब्लॉक पंडरक, बाढ़ समिति जगह।
जी हाँ जी जी। ये कौन हुआ, आप थोड़ा अपना परिचय दीजिए।
मेरा नाम त्रिभुवन प्रसाद सिंह है, ऐसे लोग बुल्लू सिंह कहते हैं।
पीछे में हम चारा देख रहे हैं, इसकी जानकारी दीजिए तो।
ये super napier 4g bullet चारा है। ये साल में छः से सात कटिंग हो जाता है और बीज भी हम उपलब्ध कराते हैं।
अच्छा अच्छा
हम गुजरात में रहते थे, गुजरात में देखे सात सात सौ गाय को यही खिला के रखा जाता था। तो हम सोचे कि हम हमारे क्षेत्र में चारा का बहुत दिक्कत है, तो क्यों बिहार में, तो क्यों नहीं यहाँ से ले जाके हम इसको बिहार में प्रचार प्रसार करें, बढ़ा दें कि यहाँ चारा के वजह से लोग पशुपालन कम कर दिए हैं कि चारा का तो वो लगता है नहीं।
अच्छा, बिहार में। हम्म अच्छा हम्म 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 हम्म।
यहाँ पे कोई ऐसा चारा अभी उपलब्ध नहीं था जो बारह महीना दे सके।
अच्छा,
इसको एक बार लगा दीजिए तो सात आठ साल तक
चारा का क्या खासियत क्या है इसमें?
खाई से। इससे अठारह से चौबीस परसेंट प्रोटीन है, लेकिन इसको क्या हाइट पे काटना है उसकी जानकारी रहना आवश्यक है।
अच्छा अच्छा हम्म
अगर अब पूरा मैंने ज़्यादा लंबा होने दीजिएगा तो दिक्कत आ सकता है।
अच्छा अच्छा हम्म
अगर कम हाइट सात फीट आठ फीट पे काटते हैं तो इसका प्रोटीन लेवल बराबर रहता है,
अच्छा, मतलब इसमें सॉफ्टनेस रहता है, इसका लेगनिन
एकदम सॉफ्ट खाएगा और कुछ मैंने छोड़ेगा नहीं। बीस परसेंट दूध भी बढ़ जाएगा और एकदम खाने में भी सॉफ्ट और पशु के लिए एकदम स्वास्थ्य के लिए भी अच्छा है।
हम्म। अब मार्केट में बहुत सारे नेपियर के बीज हैं, उपलब्ध हैं, बहुत किसान वो लगाए हुए हैं। ये बुलेट चारा जो है उसमें क्या डिफरेंस है?
तो वो जो पुराना लेवल है तो वो कोई कोई हानिकारक है जो जानकारी के बगैर लगा दिए हैं, तो बिना रिसर्च का लगा दिए हैं, कोई कोई पशुओं का हानि कर सकता है, लेकिन इसकी गारंटी है हानि नहीं करेगा।
हम्म हम्म अच्छा,
हमने इसको चारा भी सप्लाई कर रहे हैं, लोग भी खिला के देख रहे हैं, दस जगह कम से कम चारा जा।
सब
और मैं इसमें थोड़ा कांटा टाइप का होता है, ये एकदम सॉफ्ट है, कैसा भी कर दीजिए
अच्छा, इसमें कांटादार नहीं है।
नहीं, बिल्कुल नहीं, एकदम सॉफ्ट, खाने में सॉफ्ट। हमारे गांव में कम से कम तीस से चालीस लोग बो, बुन चुके हैं, इतना खुश हैं कि मैंने पूछिए मत।
हम्म ये हम्म
पशु को खिला रहे हैं और एकदम खुश है कि अब हमको दस साल खेत नहीं जोतना पड़ेगा। अब दो कट्ठा खेत है, बार बार हर ले जाने की जगह नहीं है, तो चारा उपलब्धता नहीं है, कभी जय बुन रहे कभी जिंदरा बुन रहे, एक बार बुन दीजिए तो हरा चारा का टेंशन सालों भर के लिए खत्म।
हम्म को आप बिजनेस के रूप में लिए हैं तो इसका क्या मॉडल है?
मॉडल है कि जैसे बिहार में बेरोजगारी बहुत है, पढ़े लिखे लड़के अब जैसे बोझा घास खेत से काट के नहीं लाएंगे, तो हम समझते हैं पशुपालन कीजिए, पाँच गो गाय रखिए तो आपके पास चारा हम निम्न भाव में उपलब्ध करा देंगे कि आपको माने कोई भी लोग कर सकते हैं, पढ़ा लिखा भी लोग गाय पालन कर सकते हैं, भैंस पालन कर सकते हैं, पशुपालन कर सकते हैं, कोई भी लोग कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो करते क्यों नहीं है कि वो चारा लाने से डरते हैं कि वजन वाला काम, उनको कटा हुआ चारा उनके डेयरी फार्म पे उपलब्ध हो जाएगा तो कोई भी आदमी पशुपालन कर सकता है।
हम्म। तो इस
इजीली सॉफ्ट बनाना चाहते हैं।
अच्छा, तो इसका जो मॉडल है जैसे आसपास के आप डेयरी फार्मर को देते हैं तो कैसे क्या करते हैं इसका पैकेजिंग या कटिंग कैसे करते हैं खेत से?
हाँ, आज पर हम कटिंग करके चाप कटर में, उसके बाद बोरे में पैक करके टाइमली जो टाइम बोलेंगे वो टाइम पे हम
हम्म हम्म हम्म। ये जो चारा जो उपज होता है तो इसमें कुछ खाद वगैरह भी डालते हैं?
हम सिर्फ गोबर डाल रहे हैं, ऑर्गेनिक, पूरा ऑर्गेनिक कर रहे हैं।
अच्छा,
नहीं, कीटनाशक की इसमें कोई ज़रूरत नहीं है।
कीटनाशक कीट अच्छा, सिर्फ गोबर से काम चल रहा है।
हाँ, गो, गोबर से सड़ा हुआ गोबर होना चाहिए।
अच्छा अच्छा अच्छा, इधर जैसे फसल हम देख रहे हैं कि थोड़ा छोटा है, सात आठ फीट का, और उस साइड बड़ा फसल देख रहे हैं।
हम्म, तो वो बीज के लिए है और ये चारा के लिए है।
अच्छा अच्छा, ये मतलब जो किसान को आप दे रहे हैं डेयरी फार्मर को, ये यहाँ से कटिंग करके, तो इसका मतलब कटिंग कहाँ तक करते हैं जब डेली कटिंग करवाते हैं तो?
हाँ हाँ, ये, ये, ये कटिंग करके, कटिंग मतलब बस एक इंच छोड़ के कटिंग करवा देते हैं।
अच्छा, नीचे लास्ट तक।
हाँ, लास्ट एकदम सटा के। अभी फिलहाल तो हम पंद्रह क्विंटल सप्लाई कर रहे हैं और बहुत सारे डेयरी फार्म वाले हमको फ़ोन कर रहे हैं कि चाहिए, तो धीरे धीरे हम काम बुकिंग कर रहे हैं और जैसा जैसा हम बढ़ाते जा रहे हैं वैसा वैसा कस्टमर को हम प्रोवाइड करवा रहे हैं।
हम्म हम्म। किसी कस्टमर को आपके कोई डेयरी फार्मर को आपसे लेना होगा तो कैसे कांटेक्ट करेगा?
नंबर है,
नंबर बता दीजिए, कितना नंबर?
बताइए।
कितना?
फिर
तिरानवे छियासी बाईस नवासी पच्चीस।
अच्छा अच्छा, चलिए, बहुत जानकारी अच्छा दिया। सबसे बड़ा एक सॉल्यूशन आप जो गुजरात से मॉडल सीख के आए हैं वो चीज़ आप अपने स्टेट बिहार में कर रहे हैं, और इससे बहुत युवाओं को भी प्रेरणा मिलेगी। इस तरह का रोजगार पूरे भारत में कोई भी कर सकते हैं जो बेरोजगार है।
वहाँ के किसान को देख के हम प्रेरित हुए कि जब यहाँ किया जा सकता है, यहाँ लोग इतना कर रहे हैं, सात सात सौ गाय पाल रहे हैं, तो हमारे पास ज़मीन है, सब कुछ है, तो हम गांव में जाके क्यों नहीं ये काम कर सकते हैं?
हम्म हम्म
प्रदेश जाने की क्या ज़रूरत है।
अच्छा, यानी कि गुजरात में आप सीखे, वहां से एक प्रेरणा मिली और वो चीज़ अपने बिहार स्टेट में कर रहे हैं।
हाँ हाँ, अभी बिहार स्टेट में लाए, वहाँ इसका चारा भरपूर सप्लाई होता है, लोग अपने पशु के लिए खिलाने के लिए बोते हैं।
हम्म
और हम यही सोच के आए कि जो गुजरात में कमाते थे हम अपने गांव में आज के डेट में कमा रहे हैं, कामा में दे रहे हैं।
हाँ,
वो भाई साहब भी हमारे फार्म पे आए हुए हैं।
अच्छा बाबू जी, आपका स्वागत है और आपके यहाँ ये हरा चारा डेली उपलब्धता करा दे रहे हैं, ये बहुत अच्छा है। मतलब बिहार में एक ऐसा रोजगार ये अपनाए हुए हैं और प्रेरणा लिए हैं गुजरात से।
इस चारे के बारे में आपको क्या कहना है?
सबसे पहले तो प्रशांत जी आपका धन्यवाद।
जी जी।
आप जहाँ पे आप और हम जिस जगह जगह पे खड़े हैं, यहाँ पे अभी आने का छः महीना पहले कल्पना करना भी मुश्किल था।
हम्म हम्म। जी जी।
हाँ, उस जगह पे आके भी आप यहाँ पे आके इसको कवर कर रहे हैं, वो अपने आप में बहुत बड़ा बात है। और मेन है कि आप जो ग्राउंड लेवल पे जुड़ा हुआ किसान है उसको प्रमोट कर रहे हैं।
बिल्कुल।
पिछला बार आप हमारे फार्म पे आए थे और इनसे मिले थे और इनसे वादा किए थे कि अगर आपका काम अच्छा रहा तो हम आपके यहाँ आएंगे, और आपके आपके इनके यहाँ आप आए, अब हमसे फीडबैक भी लिए कि इनका काम कैसा है, और उसके बाद आप समय निकाल के इनके यहाँ आए, ये अपने आप में बड़ा थी।
हम्म हम्म। हम्म।
तो आप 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 भी इसके लिए बहुत ज़्यादा मतलब आपको भी कॉन्ग्रेचुलेसन्स।
और आप भी यहाँ तक आए और ये चीज़ दिखाने के लिए एक ऐसा रोजगार है जो कोई भी कर सकता है, इनको आप मोटिवेट कर रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है।
हाँ जी। जी, इस पहले इनका जब फ़ोन आया था तो ये भी अपना पूरा जो होता है कि इतना प्रोटीन है, ये है वो है, तो थोड़ा सा ये भी ये भी देखा, हमको लगा इंटरमीडिएट देख के बोल रहे होंगे, तो हम लोग लेकिन सोचे कि चलिए कोई आदमी नया शुरू किया है तो हम लोग इनका जो है ऑर्डर इनको हम सीधे ऑर्डर दे दिए कि कल कल जो है यहाँ पे इतना किलो आप हम गिरा दीजिए।
हम्म। हम्म हम्म। अच्छा। हम्म।
अच्छा लगा तो आपका हम रेगुलर लेंगे, अच्छा नहीं लगा तो आपको हम प्रेम से बोल देंगे कि और इसमें आप इम्प्रूवमेंट लाइए या फिर उस क्वालिटी का नहीं है। लेकिन आज 20-25 दिन यूज़ करने के बाद इसका जो हम आपको फीडबैक दे रहे हैं, सबसे पहले देखिए हम लोग को क्या होता है कि हम लोग का शहरी क्षेत्र है, तो शहरी क्षेत्र होने के कारण वहाँ पे थोड़ा सा लेबर का दिक्कत होता है।
हम्म। हम्म हम्म
वहाँ पे अगर जय लगा हुआ एक कट्ठा जय ले खरीदने जाइएगा तो, तो कम से कम सात सौ आठ सौ रुपये किलो कट्ठा का मिलता है।
हम्म हम्म।
और उसके बाद कट्ठा में कितना जय जय अगर वजन करिएगा तो उस एक कट्ठा में आपको 500 से 600 किलो बहुत अच्छा जय है तो 500 से 600 किलो एक कट्ठा में आएगा।
हम्म
दो रुपये किलो जो है हरा चारा जय वहाँ पे हो जा रहा है।
हम्म
इसके अलावा आप एक आदमी को भेजिए, इसके अलावा एक ट्रैक्टर भेजिए, ट्रैक्टर से लाइए, उसके बाद उसको उतारिए, उतारने के बाद उसको कुट्टी करिए, तो सब मिला के जब देखिएगा तो आपका खर्चा जो है ये सब बहुत ज़्यादा हो जाता है।
हम्म। जी।
ये जो है कि एक आपको कॉम्पैक्ट जो है बना हुआ चीज़ और मतलब कि तैयार किया हुआ आपके यहाँ गिरा दे रहे हैं, तो मेरा हरा चारा से जो एक टेंशन था वो ख़त्म हो गया।
बना हुआ, कटा हुआ। संभव जी, सबसे बड़ी बात है कि इसका सर्विस देना, डेली जो है आपके फार्म पे पहुंच जाना, लगभग यहाँ से डिस्टेंस 10 किलोमीटर है।
जी। जी
ये बहुत बड़ा, हम इसके लिए आपको बधाई देना चाहेंगे जो इस तरह का आप काम कर रहे हैं और डेली सर्विस दे रहे हैं।
जी। अभी आप हम लोग तो आए, आप देखें ही, बीच में आप तीन बार पूछे आप हमसे कि कितना दूर है, तो दूर भी है, तीन बार आप पूछे उसे लग रहा है कि दूर था।
हम्म। हम्म। हाँ
उसके बाद मेन हाईवे से उतरने के बाद भी रास्ता कच्चा था, उसके बाद यहाँ आते आते हमको लगता है कि 40 से 45 मिनट अपने फार्म से यहाँ आने में लगा।
हाँ हाँ।
तो मेहनत है और कर रहे हैं, तो इसके लिए हम लोग को अंदर से इच्छा हुआ, आपका भी इच्छा हुआ कि इनको प्रमोट किया जाए।
संभव जी, बिहार में जिस तरह का ये सॉल्यूशन दिख रहा है, इससे बदलाव किस तरह आप देखते हैं?
हम्म। सबसे पहले तो देखिए, बिहार में कोई चीज़ शुरू होता है और तुरंत मर जाता है।
हम्म हम्म
तो इस यहाँ पे हम लोग इसलिए आए हैं कि ये जो मॉडल है ये एक ऑप्शन उपलब्ध रहे।
हम्म।
हाँ, जो जिसको अगर हरा चारा उगा के करना है ना वो अपना करे, लेकिन अगर जिसको ज़्यादा गाय है या कम गाय ही है, शहर में है, बगल में ज़मीन नहीं है या ज़मीन है तो पानी भर जा रहा है और बारह महीना के लिए उपलब्ध नहीं है, तो वो लोग जो है उनके लिए ये जो ऑप्शन है बहुत अच्छा है।
हम्म। हम्म।
ये भी एक तरह का मॉडल है, बहुत सारा मॉडल जो बिहार में डेवलप हो रहा है, जो पंजाब गुजरात में देखने में आता था, तो जितना बढ़ावा मिले उतना ज़्यादा फ़ायदा होगा, जो भी जितने भी डेयरी फार्मर्स हैं उनके लिए उतना फ़ायदेमंद होने वाला है।
जी जी।
तो हम लोग का मेन है कि इनका जो इनको हैंड होल्डिंग सपोर्ट दिया जाए, इनको एक तरह से इंक्यूबेशन सपोर्ट दिया जाए, ताकि ये जो मॉडल है, अभी छोटा सा गाड़ी डाला लेके आते हैं हम, हमारा डेवलप करना, हम चाहते हैं कि ये ट्रक लेके आए हम लोग के यहाँ, और ट्रक का ट्रक इनका सामान, इनका जो हरा चारा है जाए, हम तो इनको बोले हैं कि ब्रांडिंग करिए, अच्छा पैकिंग करिए, जीएसटी नंबर लीजिए, सब लीजिए, ये दिन भी आएगा।
जी जी। जी जी। हम्म। हम्म।
अगर इसी तरह से अगर आप अपना क्वालिटी मेंटेन रखिएगा, हर चीज़ में जो है, आए तो गुजरात से तो गुजरात से भी पूरा बिजनेस सीख के आए हैं, क्वालिटी मेंटेन रखिएगा तो आपका जो है बिजनेस ग्रो करने से कोई नहीं रोक सकता है।
जी जी। हम्म हम्म। बिल्कुल।
आपका कॉस्ट कॉम्पिटिटिव होना चाहिए जो कि दे रहे हैं, मतलब साइज़ के हिसाब से।
हम्म।
कोई आप चाहेगा कि पचास किलो लें और हमको सस्ता में मिल जाए, तो ये भी अपना ट्रांसपोर्टेशन ये सब देख के देते हैं।
हम्म हम्म।
तो अगर आप अच्छा क्वालिटी क्वांटिटी में मंगा रहे हैं तो आपको अच्छा रेट में उपलब्ध कराएंगे।
हम्म हम्म। बहुत बहुत धन्यवाद इस तरह का काम करने के लिए। हम चाहेंगे और हमारी शुभकामना रहेगी कि आप इस काम को और इतना बढ़ाएं कि कॉस्टिंग को और मिनिमाइज किया जा सके, कम करके आसान तरीके से पशुपालक तक ये पहुंच सके। चलिए हमारे चैनल पे संभव जी आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद, आपका भी धन्यवाद। तो हम ग्राउंड लेवल पे आए और दिखाएं कि किस तरह यहाँ पे लोग जो हैं जागरूक होकर के और एक व्यवसाय को चुना है और बहुत इससे राहत मिला है पशुपालकों को। तो ये एक बहुत ही अच्छा मॉडल है जो कि देख करके सही में मन तृप्त हो जाता है कि इस तरह के भी जुनूनी लोग हैं जो काम जमीन लेवल पे कर रहे हैं। हमारी शुभकामना रहेगी कि इनका बिजनेस और बढ़े, लोग इनसे जुड़े और एक प्रेरणा के साथ यही मॉडल को और डिफरेंट क्षेत्र में जा करके करे। मुझे उम्मीद है कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर दे, सब्सक्राइब कर दे और शेयर कर दे। Thank you.